Bihar में कोरोना का खतरा एक बार फिर से बढ़ने लगा है। कड़ाके की ठंड लगातार कोविड मरीज बढ़ रहे हैं। पिछले चौबीस घंटे में पटना, गया और दरभंगा में कोरोना के सात पॉजिटिव केस मिले हैं। संक्रमित मरीजों के सैंपल को जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए आई जी I am S भेजा गया है। तो वहीं आपको बता दें कि स्वास्थ्य विभाग ने संक्रमित मरीजों को होम आइसोलेशन में रहने की सलाह दे दी है। साथ ही लोगों से अपील की गई है कि सभी लोग मास्क लगाकर ही घर से बाहर निकले, भीड़ भाड़ वाले जगहों पर जाने से बचे, कोविड के लक्षण दिखने पर फौरन जांच करवाएं, बिहार सरकार द्वारा जारी कोविड गाइडलाइन का हर हाल में पालन करें। तो वहीं बता दें कि पटना सिटी में कोरोना के तीन मरीज मिले हैं, तीनों महिला हैं। इनमें से दो पटना जिले की हैं और तीसरी नालंदा की रहने वाली है। इन्हें होम आइसोलेशन में रखा गया है। बताया जा रहा है कि तीनों अन्य बीमारियों का इलाज कराने आई थी। कोविड टेस्ट में इनकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। रोहतास जिले में चार दिन पूर्व कोरोना के चार मरीज पॉजिटिव पाए गए थे, जिसमें तीन युवा और एक दस साल की बच्ची पाई गई है। पॉजिटिव बच्ची को नारायण मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल में इलाज जारी है, लेकिन खबर निकलकर सामने आई है कि अब उस बच्ची की मौत हो गई है, जिसके कारण स्वास्थ्य विभाग हड़कंप मच गया है। वहीं तीन युवकों को होम आइसोलेशन में रखकर उनका इलाज किया जा रहा था। गया जिले में पिछले चौबीस घंटे में कोरोना के तीन मरीज मिले हैं। इस तरह अब गया में एक्टिव केस की संख्या पाँच पहुंच गई है। इनमें से दो कोरोना मरीजों का सैंपल पटना जांच के लिए भेजा गया है। वहीं दरभंगा में सर्दी खांसी बुखार की शिकायत लेकर डी एम सी एच पहुंची पचास वर्ष की महिला की कोविड रिपोर्ट भी पॉजिटिव आई है। माइक्रोबायोलॉजी विभाग ने कराई गई R T P C R report के अनुसार महिला कोरोना संक्रमित पाई गई है। तो वहीं आपको बता दें कि रोहतास में एक छोटी सी बच्ची कोरोना पॉजिटिव पाई गई थी, जिसका अस्पताल में इलाज जारी था, लेकिन अब खबर निकलकर सामने आ रही है कि अब उस बच्ची की मौत हो गई है। तो आपको बता दें कि बिहार में लगातार कोरोना संक्रमित मरीज मिल रहे हैं, लगातार कोरोना बढ़ रहे हैं। कोरोना का नई वेरिएंट जे एन वन सबको डरा के रख दिया है, लेकिन वहीं अब कोरोना के एक्टिव केसेस बिहार में भी कई ज़्यादा पाए रहे हैं। सबसे ज़्यादा अगर बात की जाए तो गया, रोहतास में कोरोना के कई केसेस पाए गए हैं। तो वहीं पटना में भी कोरोना के एक्टिव केस मिले हैं। तो लोगों से अपील की जा रही है कि सरकार की जारी एडवाइजरी और गाइडलाइन को फॉलो करें, घर से निकलने के पहले मास्क अनिवार्य रूप से लगाएं, उसके साथ ही भीड़ भाड़ वाली जगहों पर जाने से बचें।